जो 40 पुलवामा हमले में इस देश के बेटे शहीद हुए, उनके परिवारों के साथ जो वादा किया था, किसी को 25 लाख और किसी को 50 लाख, उनको एक रुपया तक नहीं पहुंचा। पहला उदाहरण मैंने आपको संजू देवी का दिया था, जो 24 साल की विधवा है, जिसके छोटे छोटे बच्चे हैं। दूसरा उदाहरण मैंने आपको Kushal Kumar Rawat का दिया था, जिनकी पत्नी कह रही है चिता जलाने वक्त तो सब पहुंच गए थे, फोटो सबने खिंचवाई, पर 25 लाख और सरकारी नौकरी और जो मुआवजा मिलना था आज तक नहीं मिला। अब ऐसे और किस्से, दर्दनाक किस्से जो नजर के सामने आ रहे हैं कि केवल एक ही दो लोग नहीं, अनेक सैनिक के परिवारों को भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ठगा है, वादा खिलाफी की है। ये Hari Singh हैं अपने छोटे से बच्चे के साथ हरियाणा से, ये उनकी तस्वीर है Hari Singh की। पूरा देश, मैं उम्मीद करता हूं इस देश का मीडिया साहस दिखाएगा केंद्रीय सरकार को यह तस्वीर दिखाने के लिए। इस Hari Singh ने इस देश के लिए पुलवामा में अपनी जान दी। 50 लाख इनको देने के इनके परिवार को वायदा था, सरकारी नौकरी देने का वादा था, मुआवजा देने का वादा था, ताकि इस छोटे से बच्चे का भविष्य सुरक्षित और उज्जवल रहे, पर उनको एक रुपया तक नहीं पहुंचा। Kushal Kumar Rawat और Mahesh Yadav, ये उनकी तस्वीर है, जिन्होंने पुलवामा में उत-, जो उत्तर प्रदेश से हैं, अपना बलिदान दे दिया, पर इनके परिवार को भी जो सरकारी मुआवजा, नौकरी नहीं मिला। Bharat Ka Veer Fund में ठगी करके भारतीय जनता पार्टी ने भारत के वीरों को ठगा है। Bharat Ka Veer Fund का दुरुपयोग करके भारत के वीरों को, सैनिकों के परिवारों को भारतीय जनता पार्टी ने ठगा है। प्रश्न साफ है, जब देशवासियों ने देश प्रेम में, सेना के प्रेम में इस फंड में 250 करोड़ रुपया डाला, तो उन 40 सैनिकों के परिवारों को आज तक एक रुपया क्यों नहीं मिला? भारतीय जनता पार्टी उत्तर दे, जो रोज फर्जी रा-, राष्ट्रवाद का ढोल बजाती है, चुनावी मंचों पे जाके भारत माता की जय के अपने जो दिल से उनके खोखले नारे निकलते हैं लगाती है, वो भारतीय जनता पार्टी जो 4500 करोड़ इश्तेहार बाजी में खर्चती है, वो भारतीय जनता पार्टी जो 1.5 करोड़ रुपये एसपीजी का सिक्योरिटी प्रधानमंत्री पे खर्च होता है, वो भारतीय जनता पार्टी जिसने देश की ऐसा कोई अखबार नहीं बचा जिसमें इश्तेहार ना छापा हो, उस भारतीय जनता पार्टी को उत्तर देना है, Bharat Ka Veer Fund का 250 करोड़ रुपया किसकी जेब में गया?
Bharat Ka Veer Fund है, उसकी एक अच्छी बात है कि जो इसमें चंदा योगदान डालेगा, चंदा देगा, फंड में देगा, उनको इनकम टैक्स से माफी मिल जाएगी, इनकम टैक्स से एग्जेम्पशन मिल जाएगी। तो Bharat Ka Veer Fund का भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य है मुनाफा मेरा, नुकसान शहीद के परिवार का। भारतीय जनता पार्टी उत्तर दे तीन बातों का। पहला प्रश्न, Bharat Ka Veer Fund 250 करोड़ रुपया का एक भी रुपया 40 पुलवामा के शहीद परिवारों को अभी तक क्यों नहीं मिला? दूसरा प्रश्न, भारत के Ka Veer Fund जो 250 करोड़ रुपया है उसका दुरुपयोग कर किसकी जेब में ये 250 करोड़ रुपया जा रहा है? तीसरा जो मांग है भारतीय राष्ट्रीय congress की और उन सभी देशवासियों से खास करके जिन्होंने Bharat Ka Veer Fund में फंड डाला, कि भारतीय जनता पार्टी हिसाब दे, जवाब दे कि भारत के वीर फंड का 250 करोड़ रुपया किस काम के लिए उपयोग हो रहा है अगर वो देश की सेना के जेब में नहीं जा रहा। जैसा कि मैंने कहा पहले, पहले भारतीय जनता पार्टी ने इस देश के युवा को ठगा, भारतीय जनता पार्टी ने इस देश के से, जो किसान को ठगा, भारतीय जनता पार्टी ने इस देश के छोटे और मध्यम व्यापारी को ठगा, भारतीय जनता पार्टी ने इस देश की महिलाओं को ठगा। अब भारतीय जनता पार्टी सैनिकों को भी और उनके श-, जो शहीद सैनिक हैं उनके परिवारों को भी ठगने का काम कर रही है। भारतीय जनता पार्टी को थोड़ी शर्म करो, इन सैनिकों के परिवारों की अगर हाय लगी तो इस देश को जो आपका सर शर्म से झुक जाना चाहिए, उसका जवाब दीजिए और हिसाब दीजिए। This is Miss Hari Singh, the brave son of this country, with a small child who gave life for this nation. Hari Singh is from Haryana. The BJP government had promised him 51 lakhs, his family, money, job, but gave zero. The people of India, the contributors of Bharat Ka Veer Fund, gave money in the fund, totaling to 250 crores in the hope that the son, the child of Hari Singh will have a secure future. But today, family of Hari Singh feels betrayed, cheated. The BJP government, by misusing the Bharat Ka Veer Fund, has cheated the Bharat Ke Veers. Kushal Kumar Rawat and Mahesh Yadav, who were again promised hefty amounts and jobs, today their family is seeking answers. कि कहां गया तेरा वो वादा? Where is the money? Where is my father or husband, the son who gave the life for this nation? That money promised, the job promised, where are they?
So the question is again, the Bharat Ka Veer Fund scam proves that BJP is in the business of cheating, betraying, robbing, pickpocketing the soldiers of this country, the families of the soldiers who gave up the life for the country. Three specific questions on behalf of Indian National Congress. Number one, why has a single rupee from Bharat Ka Veer Fund with a corpus of approximately 250 crores not being utilized to release the fund to the families of the soldiers who gave up their life in Pulwama attack? Number two, in whose pocket and on whose direction the 250 crore in Bharat Ka Veer Fund has gone, has been siphoned off? If the soldiers' family of this country is not getting this money from the fund established under the Ministry of Home Affairs, then who is the recipient? Who is the benefactor? Is the BJP government using this money again for their self-advertisement? Number three, the Indian National Congress demands that government should give a proper account on the spending, utilization of Bharat Ka Veer Fund, failing which it will be proved कि इस देश में ऐसा कोई बचा नहीं जिसको भारतीय जनता पार्टी ने ठगा नहीं। Thank you.